नमस्कार, मैं बालकृष्ण मुले एक बार फिर हाजिर हूं शहर के गलियारों में चल रही ताजा चर्चाओं के साथ। आइए सबसे पहले बात करते हैं प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कांतिलाल भूरिया की। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कांतिलाल भूरिया ने कांग्रेस के युवराज यानी राहुल गांधी के सामने अपना मुंह क्या खोला, अब पूरे प्रदेश भर में उसकी चर्चा होना शुरू हो गई है। इसी चर्चा से गांधी भवन के गलियारे भी अछूते नहीं है। सबसे खास बात तो यह है कि पिछले एक माह से कांग्रेसी पूरी तरह से सूत सावल में नजर आ रहे थे। सभी को ये मालूम पड़ गया था कि हर नेता को अब उसकी पकड़ के हिसाब से जिम्मेदारी मिलेगी और वो मिशन 2013 में सक्रियता से काम भी करेगा। लेकिन जैसे ही भूरिया ने युवराज के सामने मुंह खोला, बस एक बार फिर नाथ और सिंधिया समर्थक भूरिया के विरोधी हो चले।
राजनीति की डगर बड़ी ही टेढ़ी मेढ़ी होती है। नेता कुछ करे तो परेशानी, कुछ न करे तो भी परेशानी। केंद्र का नेता प्रदेश में सक्रियता दर्ज करा ले तो प्रदेश के नेताओं को परेशानी, और न आए और समय न दे तो भी परेशानी। कांग्रेस में इस समय कुछ ऐसा ही हो रहा है। पहले केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया एक बार सक्रिय हुए थे तो प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कांतिलाल भूरिया यकायक हैरान परेशान लगने लगे थे। सिंधिया ने भूरिया की परेशानी समझी और बार बार आश्वस्त कर उन्होंने प्रदेश के दौरे ही कम से कम कर डाले। कमलनाथ तो पहले से प्रदेश से सदैव दूरियां बनाते आए हैं। अब जब कांग्रेस के युवराज ने देश भर के प्रदेश कांग्रेस अध्यक्षों को तलब किया तो भूरिया जी भी इशारों इशारों में बहुत कुछ कह आए। भूरिया जी ने जब से शिकायती लहजे में ये बात कही कि दो बड़े नेताओं के कारण प्रदेश में गुटबाजी पर अंकुश नहीं लग पा रहा है, तभी से कांग्रेस का अंदरूनी माहौल बदला बदला सा लग रहा है। भूरिया के कहे के मायने कांग्रेस ने निकाल लिए हैं। कार्यकर्ताओं को छोड़ दो नेता कह रहे हैं, भूरिया जी आपने ये क्या बोल दिया। हाल के दिनों में कांग्रेस कुछ कुछ एकजुट नजर आ रही थी, लेकिन भूरिया ने युवराज के सामने ऐसा मुंह खोला कि वो फिर बिखरी बिखरी नजर आ रही है। लेकिन ये बात भी उतनी ही सही है कि क्या इतने बड़े नेताओं के नाम युवराज के सामने शिकायत भरे लहजे में उन्होंने अपने दम पर लिए होंगे। खैर छोड़िए, अब कांग्रेस के एक केंद्रीय मंत्री तो अगले हफ्ते मालवा निमाड़ के दौरे पर हैं। ऐसे में तब तक कांग्रेस के अंदरूनी हालात ज्यादा से ज्यादा जग जाहिर हो जाएंगे। तब तक इंतजार कीजिए।
चुनावी साल में मजबूर नेता अब अपने समर्थकों की पैरवी करने के लिए थाने पहुंचना शुरू हो गए हैं। कांग्रेस विधायक तुलसी ने अपनी विधायकी की परवाह किए बगैर ही खजराना थाने पहुंच एक आरोपी को ही पुलिस थाने से छोड़ने की पैरवी कर डाली। यही नहीं, वो तो आरोपी की खातिर थाना प्रभारी से यह कह बैठे, चलिए मुझे गिरफ्तार कर लीजिए। तुलसी की ये जिद देख थाना प्रभारी भी अपने स्वभाव के मुताबिक केवल कुटिल मुस्कान ही छोड़ते रहे। अब मीडिया भली तुलसी सिलावट को कटघरे में खड़ा कर रहा है, लेकिन तुलसी तो कार्यकर्ताओं में अपना बीज रोप चल दिए। मतलब मिशन 2013 को फतेह करने के लिए यही सब तो करना है, जिसकी शुरुआत सबसे पहले तुलसी सिलावट ने कर डाली है।
नेता वही जो अपनों का ख्याल रखे, उसकी बुराई में उसके साथ खड़ा रहे। फिर नेता विधायक हो या फिर किसी और संवैधानिक पद पर बैठा ही क्यों ना हो। जी हाँ, वर्ष चुनावी है और इस चुनाव वर्ष में जितना नेता कार्यकर्ता और अपनी पार्टी के पदाधिकारियों के लिए लड़ता भिड़ता नजर आएगा, वो नेता उतना ही मजबूत कहलाएगा। नेताजी की यही टीम पूरे चुनावी दौर में नेताजी के लिए मैदान में डटेंगी। इस बात को भले ही ढेर सारे नेता नहीं माने, लेकिन कांग्रेस विधायक तुलसी भैया के लिए सांवेर में यही टीम काम करती दिखाई देगी। अपने भविष्य की खातिर तुलसी भैया खजाना थाने की चौखट पर गए तो चर्चा शुरू हो गई। भैया राजेश पांडे के लिए थाने हुआ तुलसी थाना प्रभारी दिलराज सिंह बघेल से ये तक कह बैठे कि पांडे को छोड़ो, नहीं तो मुझे भी बंद कर दो। वैसे ये सारी बातें तुलसी भैया मीडिया के कैमरे के सामने इसलिए बोल रहे थे कि मेरे आने के साथ ही मीडिया कैसे आ गया। पहलवान मीडिया से परेशान होकर ये बातें कर रहे थे। पहलवान को थाने से अपनों को छुड़ाने का जितना अनुभव है, उतना अनुभव जिले के किसी नेता को भी नहीं है। तुलसी भैया का अपनों के लिए थाने पहुंचने का सिलसिला हमेशा बना रहता है। हालांकि तुलसी भैया के करीबी बताने लगे हैं कि भैया के इस काम में अब मीडिया रोड़ा बन रहा है, वरना भैया तो अपनों को लेकर ही घर जाते हैं, फिर भले ही उन्हें आधे दिन ही थाने पर डटे रहना क्यों ना पड़ जाए।
भोजशाला के बाहर पिटाए हिंदू संगठनों के कार्यकर्ता अब भी बेहद बिफरे हुए हैं। खास बात तो यह है कि कुछ चोट खाए कार्यकर्ताओं को छोड़ दे तो ढेर सारे पिटे कार्यकर्ताओं ने धार भोजशाला में हुए पुलिसिया दमन की शिकायतें दर दर करना शुरू कर दी है। कुछ हिंदूवादी ऐसे भी है जो सीधे उद्योग मंत्री कैलाश विजयवर्गीय के कानों तक पुलिस की बर्बरता की कहानी पहुंचा चुके हैं। अब अपनी ही सरकार की पुलिस को लेकर भगवाधारी कैलाश विजयवर्गीय भी मन ही मन नाराज है और केवल इतना कह रहे हैं, इतनी बर्बरता की आवश्यकता नहीं थी, मामला बातचीत से भी हल किया जा सकता था। जबकि दूसरी ओर बीजेपी नेता है कि सरकार की वाहवाही में जुट चुके हैं और कह रहे हैं सरकार ने राजधर्म का पालन किया है।
भोजशाला में पूजा हुई, नमाज हुई, लाठी चार्ज हुआ, आंसू गैस के गोले छोड़े गए, लेकिन ये सब होने के बाद भी जिससे बातें करो वो एक ही बात कह रहा है, ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं। पता नहीं क्यों हर बात का जवाब उससे जुड़ा व्यक्ति ना में दे रहा है। जैसे पूजा को लेकर हिंदू संगठन का दावा है उन्होंने पूजा नहीं की। आगे चलें, नमाज को लेकर पूछा जाए तो मुस्लिम समाज कहता है नमाज उस स्थान पर नहीं हुई जिसे भोजशाला कहते हैं।
खाकी से पूछो पुलिस ने इतना जबरिया लाठीचार्ज क्यों किया, तो आईजी अनुराधा शंकर कहती है कहाँ, ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ। पता नहीं क्यों भोजशाला के सच को बार-बार झुठलाया जा रहा है। भोजशाला में जो कुछ भी हुआ उसे लेकर उद्योग मंत्री कैलाश विजयवर्गीय केवल इतना कह रहे हैं कि ऐसा तो 2006 में हुआ ही नहीं। इस बार कहीं ना कहीं समन्वय की कमी रही, जिससे इस तरह के हालात बने, जबकि दूसरी ओर पूरी बीजेपी मिलकर पूरे घटनाक्रम पर ही पानी डालने और अपनी सरकार को बचाने के लिए ये कहते हुए मैदान में है कि शिवराज सरकार ने राजधर्म का पालन किया। अब गलियारों में चर्चा तो है कि जब सरकार ने राजधर्म का पालन किया तो आखिर क्यों दोनों समुदायों के लोग बार-बार ये दोहरा रहे हैं कि हमने पूजा नहीं की, ना ही हमने नमाज अता की।
आखिर किसके कहे पर हुआ देपालपुर में सामूहिक विवाह का आयोजन? अब इस प्रश्न को लेकर राजनीतिक गलियारों में गर्माहट है। आखिर वो कौन सा कद्दावर नेता है जिसने पर्दे के पीछे रहकर चुनावी साल में देपालपुर में दमखम दिखाया? अब देपालपुर से भाग्य आजमाने वाले हैरान परेशान है। मतलब चुनाव मैदान फतेह करना है तो बॉस का आशीर्वाद भी उतना ही जरूरी जितना देपालपुर के मतदाताओं का।
15 फरवरी यानी बसंत पंचमी को जिले भर के ढेर सारे सामूहिक विवाह के आयोजन हुए, लेकिन एक सामूहिक विवाह का आयोजन ऐसा भी हुआ जिसके राजनीतिक मायने निकाले जा सकते हैं। दरअसल ये सामूहिक विवाह श्री पुंजराज पटेल सामाजिक सेवा समिति के बैनर तले किया गया। इस सामूहिक विवाह के मेजबान बने बीजेपी कम और सीधे बॉस से जुड़े रामेश्वर पटेल गुड्डा। गुड्डा का अपना स्वजातीय बंधुओं में खूब नाम है। बस क्या था, हर साल वो आयोजन कराते हैं और इसी के बहाने वो उनकी भी मदद कर देते हैं जिन्हें वो पसंद करते हैं। इस बार भी गुड्डा ने सामूहिक विवाह का आयोजन किया, लेकिन इस बार स्थान तय करने वाले स्वयं गुड्डा न होकर पर्दे के पीछे और कोई है। दरअसल राजनीति के गलियारों में उस शख्स का नाम केवल दबी जुबान में लिया जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि किसी बड़े नेता ने गुड्डा को इतनी खबर भिजवाई थी कि उसे इस बार का सामूहिक विवाह का आयोजन देपालपुर में कर लौट आना है। अब जब से गुड्डा देपालपुर में लाखों का खर्च कर आयोजन कर लौट आए हैं, तभी से देपालपुर से चुनाव मैदान में उतरने का मन बनाकर बैठे नेता गुड्डा के साथ साथ उस नेता को साधने की कोशिश में है जिसके कहने से गुड्डा ने भव्य आयोजन कराया है। गुड्डा द्वारा कराए जाने वाले सामूहिक विवाह के आयोजन का लाभ पहले भी नेता विधानसभा तक पहुंचने के लिए बखूबी कर चुके हैं। अब देखना यह होगा कि इस गुड्डा का यह आयोजन किसकी थाल में घी गिराता है।
और अंत में बात करते हैं फिर वही मालवा मिल सब्जी मंडी की। मालवा मिल सब्जी मंडी का मामला एक माह से ज्यादा वक्त बीत जाने के बाद भी न तो मेयर निपटा पा रहे हैं ना ही निगम कमिश्नर।
सब्जी वालों को ये समझ नहीं आ रहा है कि आखिर वो जाए तो जाए कहाँ। मेयर साहब ने सब्जी वालों को जहां भेजा था वहां से खाकी ने उन्हें खदेड़ दिया। ऐसे में अब इन सब्जी वालों के लिए एक ही जगह बची है जिसे हम पहले भी गलियारों की चर्चा के आधार पर सुझा चुके हैं, और वह जगह है ओवरब्रिज के नीचे स्थित बोगदों वाली जगह। फिर क्या देर दार कर रहे कमिश्नर साहब, एक दौरा वहां भी कराओ।
गरीब सब्जी वालों की सुनने वाला कोई नहीं, ये बात अब उन लोगों के जहन में घर करने लगी है जो पिछले दो दशक से मालवा मिल सब्जी मंडी पहुंचकर अपने घर के लिए सब्जी खरीदते आ रहे हैं। मालवा मिल की मुख्य सड़क पर पुराने जमाने से सब्जी बेचने का काम होता है। इसी फुटकर व्यवसाय से ही 200 से ज्यादा गरीब परिवार अपनी दो जून की रोटी का इंतजाम करते हैं। अब शहर बढ़ रहा है, साथ साथ इस क्षेत्र में यातायात का दबाव भी बढ़ रहा है। ऐसे में सब्जी वालों को सड़क से हटाना लाजमी कहा जा रहा है, लेकिन उन्हें एक माह बाद भी निगम कमिश्नर राकेश सिंह एक ऐसा स्थान नहीं दे पा रहे हैं जहां बैठकर सब्जी वाले सब्जी बेच सकें। पहले राकेश सिंह ने शिवाजी नगर का रोड इन सब्जी विक्रेताओं को सुझाया, लेकिन यहां की हालत देख सब्जी वालों ने ही अपने पैर पीछे खींच लिए। इसके पश्चात मेयर कृष्ण मुरारी मोघे ने सब्जी वालों को आसमान से गिरकर खजूर पर लटकाने का काम कर डाला। निगम मेयर चाहते थे कि परदेशीपुरा थाने वाले फीडर रोड पर सब्जी वाले बैठ जाएं, लेकिन खाकी को ये बात नागवार गुजरी। उन्होंने सब्जी वालों के आते ही उन्हें खदेड़ डाला। अब एक बार फिर ऐसे में केवल ब्रिज के नीचे बने बोगदे ही सब्जी वालों के लिए सुरक्षित माने जा रहे हैं। थके हारे सब्जी वाले भी यहां जाने को तैयार बताए जा रहे हैं। सब्जी वालों को निगम यहां शिफ्ट करता है तो इसे इनकी पक्की व्यवस्था कहलाएगी।
डीजी न्यूज के खास कार्यक्रम Galiyaron se को आप यूट्यूब पर भी सर्च कर सकते हैं। Galiyaron se के आज के अंक में फिलहाल इतना ही। ताजा खबरों के लिए आप देखते रहिए डीजी न्यूज।